नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल स्पीकिंग बुक में। आज का हमारा टॉपिक है fuel filter, जिसको Fuelstrainer भी कहा जाता है। चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं हम fuel filter की, तो fuel filter का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे इंजन में। Fuel filter लिक्विड फ्यूल के अंदर जो डर्ट पार्टिकल्स होते हैं या जिन्हें फॉरेन पार्टिकल्स भी कहा जाता है, उनको Filter करता है ताकि हमारे इंजन की एफिशिएंसी इंप्रूव हो। वरना अगर ये डर्ट पार्टिकल्स हमारे अगर कार्बोरेटर में या इंजेक्टर में एंटर कर जाएं, उसके कारण हमारे कार्बोरेटर या इंजन की एफिशिएंसी डाउन होती है, क्योंकि वहाँ पे ये जाके उसमें ब्लॉकेज क्रिएट करते हैं। चलिए बात करते हैं हम इसकी लोकेशन की कि fuel filter कहाँ पे प्लेस किया जाता है। पहले बात करते हैं हम पेट्रोल इंजन की कि पेट्रोल इंजन के केस में fuel filter को कहाँ लगाया जाता है। पेट्रोल इंजन के केस में fuel filter जो होता है वो fuel pump और कार्बोरेटर के बीच में प्लेस किया जाता है, कुछ इस तरह से। ये कार्बोरेटर है, ये हमारा fuel pump है और ये Filter है जिसको स्ट्रेनर भी कहा जाता है। पेट्रोल इंजन में ये इसके बीच में लगाया जाता है, कार्बोरेटर और fuel pump के बीच में। बात करते हैं डीजल इंजन की। डीजल इंजन के केस में Filter को हमारे फ्यूल टैंक, ये फ्यूल टैंक है, उसके बाद प्लेस किया जाता है, ये Filter है। Filter के बाद ये फ्यूल हमारे इंजेक्टर पंप से पास होकर, ये इंजेक्टर पंप है, इंजेक्टर में चला जाता है, उसके बाद ये इंजन में एंटर करता है। तो दोनों के केस में हमारा जो fuel filter है उसका फंक्शन सेम है, इम्प्योरिटीज और उसके अंदर डर्ट पार्टिकल्स को रिमूव करना। चलिए बात करते हैं अब इसके पार्ट्स की कि fuel filter के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। Fuel filter का सबसे बाहर का ये जो शेल है इसको बॉडी भी कहा जाता है। ये fuel filter का क्रॉस सेक्शनल व्यू है। इसके अंदर ये ब्लू कलर की हमारी कार्ट्रेज है। कार्ट्रेज फ्रेंड्स क्या होती है? कार्ट्रेज एक तरह का फाइन Filter पेपर होता है जिसका यूज हमारे डर्ट्स को जो लिक्विड के अंदर अवेलेबल होता है उसको रोकना होता है। ये कार्ट्रेज क्रॉस सेक्शनल व्यू में ऐसे दिख रही है, मगर आप इसका अगर आइसोमेट्रिक व्यू देखेंगे तो कुछ इस तरह से होता है।
ये हमारे स्पाइरल वाउंड होती है जो कि सेंटर अंदर कोर की तरफ झुकी हुई होती है। यह कार्ट्रिज क्या करती है, लिक्विड के अंदर जो डर्ट्स पार्टिकल्स हैं उनको रोकती है। अब देखिए बात करते हैं इस नोज़ल की। इसके अंदर दो नोज़ल होती हैं, जहाँ से फ्यूल इन करता है, एक होती है जहाँ से फ्यूल आउट करता है। इसके ऊपर ये टॉप कवर है जो हमारे स्क्रू से टाइट होता है। जब हमें इस कार्ट्रिज को रिप्लेस करना होता है या मेंटेनेंस करनी होती है, तब यहाँ से स्क्रू की सहायता से टॉप कवर को हटा के ये लूज करके हम कार्ट्रिज को रिप्लेस करते हैं। अब नीचे बात करते हैं, यहाँ पे ये स्प्रिंग है जो हमारे कार्ट्रिज और इस आउटर बॉडी के अंदर एक टेंशन को मेंटेन रखती है। अब हमारा देखेंगे जो फ्यूल है वो हमारे फ्यूल इनलेट नोजल से एंटर करता है और चारों तरफ इसमें स्प्रेड हो जाता है। चारों तरफ स्प्रेड होने के बाद यहाँ जब प्रेशर अप्लाई होता है तो ये अंदर कार्ट्रिज के अंदर एंटर करता है। चारों तरफ से कार्ट्रिज के अंदर एंटर होने के कारण यहाँ पे जो छोटी-छोटी लिक्विड डर्ट्स पार्टिकल्स होते हैं वो तो या तो इस पेपर के ऊपर स्टक्स हो जाते हैं, वरना जो हैवी ड्यूटी पार्टिकल होते हैं वो नीचे यहाँ पे सेटल डाउन हो जाते हैं, जिसको बाद में हम मेंटेन करके इजीली निकाल सकते हैं। यहाँ पे FUEL filter होने के बाद ये सेंट्रल कोर से बाहर की तरफ जाता है और इसके बाद ही अगर पेट्रोल इंजन है तो इसके बाद हमारा कार्बोरेटर कनेक्ट होता है, नहीं तो डीजल इंजन के केस में फर्दर हमारा इंजेक्टर पंप कनेक्ट होता है। इस तरह से ये FUEL filter work करता है। Thank you for watching.